एक समय की बात है, रामपुर नाम के गांव में सेठ चूनाराम अपनी बीवी लता के साथ रहते थे। सेठ जी के पास बड़ा घर, बड़ा व्यापार सब था, लेकिन स्वभाव से वो बहुत बड़े कंजूस थे।
बाप रे, इस महीने तो बहुत खर्चा हो गया, अब मुझे और बचत करना होगा।
वो दिन भर पैसे के ही बारे में सोचा करता था। उसकी कंजूसी के कारण लता हमेशा परेशान रहती। एक दिन आलू खरीदने वो बाजार जाता है।
एक मिनट, अगर ये कहानी आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब चलते हैं आगे की कहानी की ओर।
वो दुकानदार से पूछता है,
अरे भैया, आलू कैसे हैं?
दस रुपये किलो मालिक, ले लीजिए, सुबह से एक भी ग्राहक नहीं आया है।
अरे अरे, दस रुपए! ये आलू बेच रहे हो या सोना? इतना महंगा?
लेकिन मालिक, बड़े बाजार में तो इससे भी ज्यादा महंगे आलू हैं, इससे कम में मैं नहीं दे पाऊंगा।
तू रख अपने आलू अपने पास, नहीं लेना मुझे तेरे यहाँ से। आगे जाता हूँ, सस्ते में मिल जाएंगे आलू।
दूर जाने पे सेठ जी को एक और ठेले पे आलू दिखता है।
अरे भैया, तुम्हारे यहाँ आलू तो बहुत अच्छे दिख रहे हैं, कैसे दिए?
आठ रुपये किलो है सेठ जी।
इतने महंगे आलू? भाई पांच के दे दो तो मैं आधा किलो ले लूंगा।
बाप रे, इतना कंजूस आदमी मैंने नहीं देखा। कम करने पे भी आधा किलो लोगे? आठ से एक रुपया भी कम नहीं होगा।
आठ तो बहुत महंगे हो गए, आगे जाता हूँ और कम में मिल जाएगा, मुझे कौन सी जल्दी है।
सुबह से रात हो गई, उन्हें हर जगह आलू महंगे ही लगे। पैसे खर्च करने के कारण उन्होंने कहीं पे भी आलू नहीं लिया। घर पहुंचने पे लता उनसे पूछती है,
अरे कहाँ रह गए थे आप, कितनी देर कर दी, आलू कहाँ है?
फिर सेठ जी ने सारी बातें लता को बताई। लता बोलती है,
मैं परेशान हो गई हूँ आपकी कंजूसी से। भला आजकल मुफ्त में कुछ मिलता है क्या? और कौन सा आप हीरे लाने गए थे, आलू ही तो लाना था।
सेठ जी जब तब लता को पैसे खर्च करने पे खरी खोटी सुनाते थे। वैसे ही समय बीतता गया। लता माँ बनने वाली थी। सेठ जी खुश तो थे, लेकिन दुखी ज्यादा थे।
पहले कम खर्चा था क्या, जो अब एक और बड़ा खर्च जुड़ने वाला है? मुझे और भी पैसे जमा करने होंगे।
खर्चे के डर से उन्होंने लता को उसके मायके भेज दिया। सेठ जी बहुत खुश थे लता के जाने पे। वो बोलते हैं,
चलो कम से कम मेरे पास नौ महीने तो है पैसे जोड़ने के लिए, तब तक मैं कुछ ना कुछ जुगाड़ तो कर ही लूंगा।
सेठ जी तो अपने नौकरों को भी पैसे नहीं देते थे।
आ, मालिक मुझे कुछ पैसे चाहिए, घर का राशन खत्म हो गया है, लाना है।
अरे पिछले ही साल तो तुझे पैसे दिए थे, इतनी जल्दी खत्म कर दिए।
पिछले साल भी आपने आधे पैसे काट लिए थे, अब पैसों की बहुत जरूरत है मालिक।
मेरे पास क्या पैसे के पेड़ हैं? देख चंदू, काम करना है तो कर, नहीं तो जा, मैं खुद ही कर लूंगा।
चंदू वहां से चला जाता है। देखते देखते नौ महीने भी बीत गए। चंदू सेठ जी के पास आकर के बोलता है,
मालिक बधाई हो, आपको बेटा हुआ है, अभी अभी खबर आई है।
वाह, ये तो बहुत खुशी की बात है चंदू।
हाँ मालिक, खुशी की तो बात है, इस बात पे तो पूरे गांव में भोज होना चाहिए।
चल जा, बड़ा आया, मेरे पास पैसे नहीं है बोझ देने के लिए, जाके अपना काम कर। चंदू बोल तो सही रहा है, जब लता आएगी तो मुझे वैसे भी ब्राह्मणों को भोज करवाना ही होगा। मुझे ही कुछ ऐसा करना होगा कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे।
सेठ जी को बच्चे की खुशी तो थी, लेकिन खर्चे का डर ज्यादा था। वो खर्चा बचाने की तरकीब सोचने लगे। उन्हें एक तरकीब सूझी। उन्होंने चंदू को बुलाया।
जी बोलिए मालिक, आपने मुझे क्यों बुलाया?
अरे चंदू, जाके चार ब्राह्मणों को खाने का न्योता दिया। पैसों का क्या है, वो तो आज है कल नहीं, लेकिन अपने बच्चे के लिए इतना तो कर ही सकता हूँ।
जी मालिक, मैं अभी न्योता दे के आया।
चंदू रास्ते में सोचता है,
ये इतने कंजूस होके अचानक इतने दिलदार कैसे हो गए? लेकिन मुझे क्या, इसी बहाने मुझे भी कुछ अच्छा खाने को मिल जाएगा।
चंदू ब्राह्मणों के पास पहुंच के बोलता है,
हमारे सेठ जी के यहाँ बेटा हुआ है, तो आप सबको कल खाने का न्योता है।
अरे अरे ये क्या, सेठ जी खाना खिला रहे हैं? ये सूरज कहाँ से निकला है आज? हम सब आ जाएंगे, देखे तो जरा सेठ जी क्या व्यवस्था।
आप सबका इंतजार रहेगा।
सभी ब्राह्मण सुबह सुबह सेठ जी के यहाँ पहुंच जाते हैं।
आप सबको यहाँ देख के बहुत खुशी हुई। आपका स्वागत है मेरे यहाँ, आप सब अंदर आइए।
सभी ब्राह्मणों को आदर सहित बैठाकर उन्हें खाना परोसा गया। देखा तो पत्थर पे सिर्फ तीन लड्डू।
अरे ये क्या सेठ जी, बच्चे की खुशी में सिर्फ तीन लड्डू, इससे हमारा क्या होगा? अरे ये सिर्फ तीन लड्डू नहीं है, ये लड्डू भी आप खा नहीं पाएंगे ये इतने।
ब्राह्मणों को समझ नहीं आया।
देखिए, आप जितना चाहे लड्डू खा सकते हैं, लेकिन खाना खाने के लिए मेरी एक शर्त है। आप सबको बिना अपनी बाह मोड़े और गर्दन झुकाए ये लड्डू खाना होगा। जो ऐसा कर लेगा उसे पेट भर के लड्डू भी मिलेगा और मेरी तरफ से सोने के सिक्के भी मिलेंगे। तो आप शुरू हो जाइए।
सभी ब्राह्मणों को सेठ जी की चाल समझ आ गई। वे सभी बहुत बुद्धिमान थे। उन्हें एक तरकीब सूझी। उन सब ने लड्डू खुद खाने की बजाय एक दूसरे को खिलाने लगे। ये देख के सेठ जी आश्चर्यचकित रह गए। देखते देखते एक एक करके सारे लड्डू भी खत्म होने लगे और अपने कहे अनुसार उन्हें सभी ब्राह्मणों को सोने का सिक्का देना पड़ा। इस तरह सेठ जी की चाल उन पे ही भारी पड़ गई।
तो दोस्तों, हमें इस कहानी से यह सीख मिलती है कि पैसे बचाना सही है, लेकिन पैसों को सही समय पे खर्च करना भी जरूरी है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
धन्यवाद।